हाय गाइस, आज हम लोग Relational ऑपरेटर या फिर Comparison Operator भी इसको कहते हैं, इसके बारे में जानकारी हासिल करने वाले हैं। So relational operator are used to compare the value of operands to produce a logical value. A logical value is either true or false. और ट्रू और फॉल्स में ध्यान रहे कि ट्रू का टी कैपिटल होता है और फॉल्स का एफ कैपिटल होता है। सो Relational ऑपरेटर्स कौन कौन से हमारे पास देख लीजिए, ये सारे ऑपरेटर्स हमारे कंपैरिजन ऑपरेटर या फिर Relational ऑपरेटर कहलाते हैं। ये कंपेयर करने के काम आते हैं। दो ऑपरेंड्स को आप कंपेयर कर सकते हैं इन ऑपरेटर्स का यूज़ करके। सो पहला हमारा है लेस देन, जैसे कि 5 लेस देन 2, क्या ये सही है, क्या ये ट्रू है या फॉल्स है? तो जाहिर सी बात है अगर 5 लेस देन 2 करेंगे तो ये हमारा फॉल्स होगा, तो रिजल्ट आपको फॉल्स मिलेगा। उस तरीके से हमारा ग्रेटर देन है, उस तरीके से लेस देन और इक्वल टू है, उस तरीके से ग्रेटर देन और इक्वल टू है। हमारा इक्वल टू है जिसमें हम लोग दो बार इक्वल इक्वल साइन लिखते हैं। हमारा एक not equal to है जिसमें हम लोग एक्सक्लेमेशन मार्क देकर इक्वल साइन लिखते हैं, जो हमें not equal to के लिए बताता है। जैसे कि 5 not equal to 2, तो जी हाँ बिल्कुल सही बात है कि 5 not equal to 2 है। 5 5 रहता है दोनों साइड तो हम लोग उसको कहते हैं कि 5 not equal to 5, नहीं ये फॉल्स है, उसको फॉल्स रिजल्ट मिलता है। बट ये स्टेटमेंट सही है कि 5 is not equal to 2, तो हमें ट्रू रिजल्ट मिलता है। बाकी इसी तरीके से सब कुछ है। अगर ग्रेटर देन की बात करें तो 5 is greater than 2, हाँ सही है स्टेटमेंट, तो हमें ट्रू मिलता है। 5 is less than equal to 2, तो 5 is less than equal to 2 नहीं, 5 जो है वो 2 से बड़ा है और साथ में बराबर भी नहीं है, तो इसीलिए ये हमारा फॉल्स हो जाता है। 5 is greater than और इक्वल टू 2, जी हाँ ये ट्रू है क्योंकि 5 जो है 2 से बड़ा है, बराबर नहीं है बट बड़ा तो है, इसलिए हमें ये ट्रू मिलता है। Then हमारा इक्वल टू है जिसमें कहता है 5 इक्वल इक्वल टू, तो 5 इक्वल इक्वल टू तो है नहीं, 5 तो 5 के इक्वल होगा, इसलिए हमारा ये फॉल्स हो जाता है। चलिए इसको क्विकली हम लोग देख लेते हैं जल्दी से। मैं आपको पहले प्रिंट करके दिखाता हूँ, then हम लोग वेरिएबल वाला भी देखेंगे। Okay, so print 5 is less than 2, अगर आप इसको अभी रन करेंगे, कंपाइल करेंगे इसको यहाँ पर, तो हमें मिलेगा आंसर में false, because 5 is less than 2 हम लोगों ने लिखा था जो कि सही नहीं है, वह स्टेटमेंट सही नहीं है, इसलिए हमें फॉल्स मिलता है। वहीं अगर हम लोग इसको 5 ग्रेटर देन 2 कर दें तो ये हमारा बिल्कुल सही जवाब होता है और ये हमारा ट्रू हो जाएगा। अब की बार ट्रू हो गया। उस तरीके से 5 Less than equal to करेंगे आप तो 5 लेस देन इक्वल टू नहीं, ये भी हमारा फॉल्स है क्योंकि 5 ना तो छोटा है 2 से और ना ही बराबर है 2 के, तो इस केस में ये हमारा फॉल्स हो जाएगा। उसी तरीके से ग्रेटर देन अगर इक्वल करते हैं, ये 5 is greater than और इक्वल टू, तो 5 बड़ा है 2 से, इक्वल नहीं है बट बड़ा तो है, तो ये हमें ट्रू दे देगा। सो इसको आप देखेंगे रन करके तो यहाँ आपको मिल जाएगा ट्रू। ट्रू का टी कैपिटल, फॉल्स का एफ कैपिटल, ध्यान रखना है python में। Then equal equal है हमारा, तो यहाँ आप इक्वल साइन दीजिए, 5 इक्वल इक्वल 2 नहीं, ये हमारा स्टेटमेंट गलत है, फॉल्स है, तो इस केस में हमारा ये जो होगा फॉल्स हमें देगा। इस तरीके से 5 not equal to 2, जी हाँ बिल्कुल हमारा कथन जो वो सही है, इसी वजह से हमें ये ट्रू स्क्रीन पर दिखाएगा। अब इसी सेम चीज़ को हम लोग वेरिएबल के तौर पर देख लेते हैं। ए इक्वल हम लोग 5 कर देते हैं और बी इक्वल कर देते हैं 2, और वैल्यू के तौर पर हम लोग यहाँ कर देते हैं ए लेस देन बी पहली बार, और इसको हम लोग प्रिंट कर लेंगे। So a is less than b, sorry ये नहीं, ये तो डायरेक्ट हो जाएगा, वैल्यू लिख देना। आप चाहें तो ये वैल्यू लिखने के बजाय direct a less than b यहाँ भी प्रिंट के अंदर भी लिख सकते हैं, उससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। सो a less than b हम लोग लिखा हुआ है, इसका मतलब यही है कि 5 लेस देन 2 है या नहीं, नहीं है, तो वैल्यू हमें मिल जाएगा फॉल्स। इसको मैं क्लियर कर लेता हूँ एक बार, वैल्यू मिल गया हमें फॉल्स फॉल्स। उसी तरीके से इसको ग्रेटर देन में बना देते हैं, इसको सेव करें, इसको रन करें, ये जल्दी जल्दी हो जाएगा इससे हमारा, तो ये ट्रू बताएगा because ये ट्रू है, 5 ग्रेटर देन है 2 के। उसी तरीके से लेस देन और इक्वल देख लेते हैं, लेस देन इक्वल ये हमारा फॉल्स हो जाएगा because 5 कह रहा है 5 लेस देन इक्वल 2 है, नहीं, 5 ना तो छोटा है 2 से और ना ही उसके बराबर है, तो इस केस में हमें ये फॉल्स देगा। उस तरीके से 5 greater than a greater than b, a का मतलब कितना 5 और बी का मतलब कितना 2, तो 5 ग्रेटर देन इक्वल बी है, हाँ जी हाँ है, 5 जो है वो 2 से बड़ा है, इक्वल नहीं है बट बड़ा है, तो ये हमें ट्रू रिटर्न करके देगा। उसी तरीके से यहाँ इक्वल इक्वल साइन हम लोग लगाते हैं तो 5 इक्वल इक्वल बी यानी कि 2 नहीं, ये हमारा हो जाएगा फॉल्स, हो गया फॉल्स। और ये not equal भी देख लेते हैं, ये हमारा हो जाएगा true because 5 is not equal to 2, तो ये हो जाएगा हमारा ट्रू। तो गाइज ये हमारा Relational या फिर आप Comparison Operator भी इसको कह सकते हैं, बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है जब आप लोग कंडीशन स्टेटमेंट पढ़ेंगे if if else, तो वहाँ इसका इस्तेमाल किया जाता है बहुत अच्छे तरीके से। सो आप लोग इन सभी ऑपरेटर्स का ध्यान रखिएगा और इसको दिमाग में रखना है। Thanks for watching.